आप सभी को Geeta Arya का नमस्कार। मैं गीता आप सभी का स्वागत करती हूँ Geeta Arya Creations में। आज हम सीखेंगे इस पोंचू की नेक की outline और ये एक बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बनाने वाले हैं हम नेक का। पहले तो ये हमने सिंपल सी चैन बनाई हुई है, तो चलिए जल्दी से शुरुआत करते हैं नेक की outline बनानी। और अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर किया करें। सब्सक्राइब कर लें चैनल को ताकि सभी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए ये चैन नेक बना हुआ है हमारा चैन से सिंपल। अब इसकी हमें एक खूबसूरत सा <clears throat> बॉर्डर देना है हमें। तो ये सेंटर पार्ट है हमारे नेक का, लेकिन हम यहाँ से इसकी दो चेन छोड़ करके हम इसकी लेंगे। किस तरह से लेंगे देखिए, ये सेंटर छोड़ा, एक दो, थर्ड के अंदर हम इसमें लेंगे। ये सेंटर है, एक दो तीन, थर्ड वाले रो में हम जाकर इसको एक स्लिप नॉट ली थी हमने, स्लिप नॉट बना ली और ये क्रोशिया इसमें से निकाला। पहले हम लेंगे डबल क्रोशिया। किस तरह से, पहले हम दो चेन लेंगे इसकी, एक और ये दो, ठीक है। और फिर अब हम लेंगे इसमें डबल क्रोशिया, इसी चेन इसी होल में हमें लेना है। ये एक, ये हो गया डबल क्रोशिया। अब इसके बाद लेंगे हम दो चैन, एक दो चैन लेकर इसी में हमें डबल क्रोशिया लेने हैं दो बार, ठीक है। फिर हम हमें यहाँ से तीन चैन छोड़नी है, एक दो तीन, चौथी चैन के अंदर हमें फिर से डबल क्रोशिया लेना है, एक दो, और साथ ही फिर से दो चैन और फिर से दो डबल क्रोशिया, इसी होल में हमें दो डबल क्रोशिया लेना है। फिर से हमें छोड़नी है इसमें तीन चैन, यहाँ से एक दो तीन, फोर्थ वाली में चौथी चैन के अंदर हमें फिर से डबल क्रोशिया लेकर दो डबल क्रोशिया, दो चैन और फिर दो डबल क्रोशिया, दो चैन और फिर से दो डबल क्रोशिया। इस तरह से करते हुए ये पूरी हम लाइन कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। ये पूरी लाइन को हम कंप्लीट करेंगे, नेक की लाइन को इसी तरह से। एक बार फिर से जल्दी से बता देती हूँ, ये तीन चैन छोड़ेंगे यहाँ से, ठीक है। तीन चैन छोड़ के फोर्थ वाली के अंदर हम दो डबल क्रोशिया, दो चैन, दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेते हैं।
ये देखिए, ये हमारा कंप्लीट हो गया है, बिल्कुल एंड में आ गए, ये लाइन पूरी हो गई। ये एंड में भी हमारा एक डबल क्रोशिया आया और फिर ये आने के बाद हम इसे यहाँ से टर्न कर लेंगे। टर्न करने के बाद देखिए कैसे करना है। टर्न किया, नेक्स्ट में एक स्लिप नोट लेंगे हम, फिर इसमें पांच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। पाँच बनाने के बाद नीचे से हम तीन चेन छोड़ देंगे, एक, दो, तीन। थर्ड वाली में हम इसमें इस तरह से एक स्लिप नोट लेके करेंगे। नेक्स्ट में हम ऐसे एक बल लेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर तीन चैन, एक, दो, तीन, तीन करके इन दोनों को एक साथ इसमें से लेकर और फिर एक ही स्लिप नोट से इस तरह निकालेंगे। इसमें हम ऐसा तीन बार करेंगे। एक बार हमारा हो गया, एक बार फिर से डबल क्रोशिया, तीन चैन और फिर इन दोनों को एक साथ इस फंदे में से निकाल कर यहाँ से ऐसे कर, फिर एक और लेंगे, दो हो गए हैं अब तक, एक बार फिर से, फिर तीन चैन, तीन और फिर इन दोनों में से एक साथ लेंगे और एक ये स्लिप नॉट लेंगे और फिर इस लास्ट वाले में करेंगे ये डबल क्रोशिया, तीन चैन और फिर इन दोनों में से ये लेकर एक बार इसमें से ऐसे निकाल। अब हम बनाएंगे दो चैन, एक, दो चैन बनाई। दो चैन बनाने के बाद ये जो है हमारा, इसमें हम एक सिंगल क्रोशिया लेंगे। सिंगल क्रोशिया लेने के बाद फिर से दो चैन और फिर इस वाले में हम एक डबल क्रोशिया लेंगे। नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया लेकर फिर से तीन चैन, एक, दो, तीन और इसमें एक बार फिर से स्लिप नॉट और फिर इनमें हम तीन लेंगे। जिस तरह से हमने यहाँ पर ये तीन लिए हैं, इसके अंदर भी हम फिर से तीन लेंगे। जैसे हमने अभी किया है वैसे ही करेंगे फिर से। ये लिया तीन चैन और फिर इन दोनों में से लेकर ये, तो इसी तरह ये पूरी रो हम कंप्लीट कर लेते हैं और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे बनेगा। ये पूरी रो कंप्लीट करती हूँ, इसी तरह बनाना है पूरा और यहाँ तक आते हैं, फिर मैं बताती हूँ कि हम कैसे करेंगे।
तो इस तरह से ये हमारा कंप्लीट होती है इसकी ये outline. ये पूरी देखिए ये किस तरह से बनी है, पूरी इस तरह कंप्लीट करके ये हमारा एंड आ गया। ये एंड पर ऐसे ही रहेगा। ये इसको राइट साइड से दिखाती हूँ मैं कैसे बन रहा है। देखो ये ऐसे बना है, देखिए नेक बड़ा हो गया ना हमारा, वाइडर हो गया काफ़ी। अगर हम इसको ऊपर की तरफ बनाते तो छोटा हो जाता, लेकिन ये हमने नेक outline जो बॉर्डर बनाया है वो इसी हिसाब से बनाया है कि ये आउटर की तरफ आ रहा है, तो ये हमारा नेक भी और बढ़ गया और इंक्रीज़ हो गया। अगर ये हमारे बेबी को अगर वो रहेगा, लूज़ रहेगा, तो हम इसमें क्रोशिया की डोरी भी ऐड ऑन कर सकते हैं। तो इस हिसाब से ये देखिए इसकी और खूबसूरती बढ़ गई है। पहले पोंचू आपने देखा था और अब का देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये। तो ये बॉर्डर जो मैंने बनाया है न सिर्फ पोंचू में, हम किसी भी शॉल में या ट्रायंगल शॉल में किसी में भी हम ये नेक outline add on कर सकते हैं, जो कि इसकी खूबसूरती और बढ़ा रहे हैं। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत बनी है नेक outline. अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। साथ ही इसके जो पार्ट थ्री है वीडियो, उसमें हम जानेंगे कि किस तरह से ये फ्रिंजेस हम निकालेंगे और इसकी लेंथ इंक्रीज़ करेंगे और फ्रिंजेस को फिर से ऐड ऑन करेंगे, एक इस पोंचो को बिल्कुल न्यू लुक दे देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।